हलो वाइस आप सबी लोग को मेरे इस ओल आवोट टेक चैनल में तो भाई लोग देखो रियल्म यूए एक बहुत ही अच्छा हुए इस है और रियल्म यूए के एक न्यू वर्शन भी आने बना टाइम में हमें देखने को मिलेगा उस वर्शन का नाम है रियल्म यूए 2.0 अब ये पिछले वाद से बस्ति अवर्शन को बता था अगर वह व्यूए अप लोग देखने चाहते हैं तो इस वीडियो के एंड स्क्रीन वे उसको देखने को मिल जाएगा या आपके वीडियो के डिस्क्रिप्छन में इस वीडियो का लिंक मिल जाएगा आप बहुत अस चीट करेंगे तो चलिए आज का वीडियो चुरू करते हैं आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले रियल्मी वाई 2.0 का पंद्रा प्लास बेस्ट फीचर्स मतलब ऐसा कुछ फीचर्स बताऊंगा जो की रियल्मी वाई को अलग तो बनाती है उसके साथ-स यहां पर का उसके साथ-स बीन का भी दे गने को मिल जाएगा जलिए सबसे पहले फीचर के बारे में इहां पर सबसे पहले फीचर से उसका नाम है था-स ब्रॉज़ट का मतलब क्या है आप लोग रियल्मी युज वाuis का जो में वैंस बाड़ा मिल जाते हैं अमो बैंड डिस्प्ले हों बिए जाते हैं इन सम्सक्राइब केसिस अब लोग को वह चीज देगने को नहीं मिलती और साइसर हम लोग को पहां पे काफी कुछ प्रोब्लेंस भी देगने को मिलते हैं डार्क मोड के अदर क्योंकि यह अब बीटा अपडेट पे चल रहा है और भाई features के बार में और यहां पर जो second feature से उसका नाम है better battery optimizer मतलब better power saver अगर आप लोग colorway 7.2 के features में देखें तो बहां पर बोला गया था most power saving मतलब एक ऐसा power saving unit बहां पर clear कर जाएगा जहां पर काफी हद तक आपको battery save होता हुआ देखने को मिल जाएगा तो यहां पर उस चीज़ को यूज नहीं किया गया है यहां पर एक और चीज़ को यूज को यूज किया गया है जो कि आपको standby time और आपका यूज टाइम के अंदर भी battery को काफी हद तक यहां पर कोई डेडिकेटर पार्ट से भी option नहीं है यह एक इन्रिविल उपसाने जिसके मदद से हमार जो बैटरी है वह और भी अच्छे तरीखे से से भोगा और हम अमने बैटरी को काफी असान इस अच्छी तरह से यूज भी कर सकेंगे अब हम लोग बात करते है नंबर थ्री फीचर्स के बाड़े में और यहां पर जो नंबर 3 फीचर्स है उसका नाम है 2nd level lockscreen अब लोग स क्टीन अब हर दो बात के बात कर देखेंग है अब ही तक हेर एक जो कीर से उसके मावाब का फोन होता है या उसके पास खुद का फोन ह हो जाता है तो वो किसी भी website में हुजाते हैं किसी भी application में हुजाते हैं जो हड़ बाद के लिए applicable नहीं होता है वहाँ पर अड़ल चीज़ भी रहते हैं तो यहां पर Google ने उस privacy protection को ध्यार में रखते होई यहां पर निक्स second level law screen का उपयोग क्या है second level law screen basically का ऐसा law screen होगा जिस law screen को only parents यह 18 साल के उपर की कोई बेक्ती कुल सकते कोई की उसको यूज नहीं कर पाएगा तो जो पेरेंस अपने बच्चे को फोन दे रहे हैं तो उनको जुरूर जुरूर यह चीज़ ध्यार में रखना होगा कि जुरूर बोलो second level law screen को एनेबल करके तबी उनके बच्चे को वह फोन दे दे उसके बाद हम लोग बात करते हैं बह लोग का कुछ वाटसब आ है या कुछ ऐसा चीज आ है जिसका नोटिफिकेशन आपके स्टेरस बाढ़ने में है और अपने गलती से उनको हटा दिया एक बहुत प्रॉब्लेम बाली चीज़ है कि नोटिफिकेशन हटाने के बाद हम लोग उस नोटिफिकेशन को बापस दे हो रहेगा आप काफी आसा से नोटिफिकेशन को बैक कर सकते हैं और देख सकते हैं कि कौन सा नोटिफिकेशन में आता बर इहां पर गया यहां नामर प्र इसका बाढ़न पर न्प कर सब्सक्रांद कराएग और उसके लिए आप लोग को कोई भी अप्लिकेशन को पूरीता से मिनिमाईज नहीं करना परेगा बाहर आना नहीं परेगा तो यह पीचर्श भी काफी ज़्यादा है एंड्रोइड लेवन एड्यार्मी यूएट लिए नमबर सिक्स की बात कते हैं और नमबर सिस का जो कर आप लोग देख पाएंगे इंप्रूब आप परमिशन की मदद से यहां पर अप्लिकेशन को काफी ज़्यादा हाद तक इन्हांस कर दिया जाएगा परमिशन की मदद से यहां पर क्या होता था एंड्रोइड 10 में आप लोग को एक option मिलता था कि क्या हम लोग जब क्यों अप्लिकेशन को ओपन करेंगे तब ही उसका location जाए तब ही उसका permission जाए पर येस अगर आप लोग को कोई ऐसा application फोड में है जो आप लोग सायद नहीं जानते या ऐसा भी हो सकता है कि भाई आप लोगोंने डाउलोर्ड तो कर रखाया पर यूज नहीं करते महिने के महिने बीद गया है तो यहां पर Google क्या करेगा या Android 11 या Realme UI 250 क्या करेगा आपका जो वो application है उस application के अंदर जो permission दिया हुआ है उस permission को by default बोले लेगा तक कि वो application कुछ से कुछ ना कर सके अगर वो मेलोर हुआ तो भी कुछ ना कर सकी यह जो application है यह जो features आप बोश सकतो हो बहुत ह जदा अच्छा है और बहुत जदा मतलब यूसफुल भी है अब लोग बात करते है नमबर सेवन की और यहां पर जो नमबर सेवन आ जाता है उसका नाम है पीन एप्स टू यो सेयर मेनू मतलब यहां पर आप कोई चीज़े सेयर करते हैं तब आपके सामने पहले Instagram आता है प आप ज्यादा परमिसन देंगे मतलब ज्यादा प्राइटी देंगे बुग अप्लिकेशन आपके सेयर मेनू के सबसे टॉप में रहेगा और इसके लिए आपको ढूना नहीं पड़ेगा मतलब आगर आप लोग जेंडर जादा यूज करते हैं जादे कि मैं जेंडर बहुत आप लोगों ने साय सुना होगा तो मैंने तो सुना था यह तो गूगल का एक एंडरोइड 11 का फंक्सन है यह होटसपोड है कोई और चींता नहीं होटसपोड है हमेशा यह 100% होटसपोड है पर इसका काम तो अलग भी है आप लोग डारेक यूसबी से कंपूटर में र है माँ पर यह जो डाइरेक यूस बीस से अपना फोन को करनेट कर सकते हैं और बहां से इठरनेट वौड है उससे अपका PC को करनेट करके आप लोग PC में बी इंटरनेट AID नाल सकते हैं और उसके साथ अधिन स्यार के मतलLस से आगर आप अपने जो फोन उसको आपके तो आप लोग वाई-फाई में डारेक्ट इंपूट करके पूरी घर को मतलब इंटरनेट कनेक्टेट कर सकते हैं जो कि वाई-फाई थ्रीटर रिंग का बहुत ज्यादा अच्छा फीचर से अब यह हम लोग बात करते हैं जो उपर से हटता नहीं है और वो हटता तो नहीं है उसके साथ बैटरी भी ड्रेन करता है यहां पे Android 10 में हम लोग के बास काफी आपसन है कि हम लोग उसको मूट कर सकते हैं हटा सकते हैं बहां पर नहीं रख सकते पर कुछ कुछ ऐसा आ जाता है जिसको हम लोग कभी भी साइड नहीं कर सकते हैं उसको हम लोग Android 11 या आप लोग Realme UI 2.0 में साइड कर पाओगे जो कि मेरे ही सबसे काफी अच्छी बात है और इसके मदद से जो बेकार के नोटिफिकेसन आते रहेंगे उस नोटिफिकेसम को हम को जहल लाने ही पड़ेगा हम लोग सीरे उसको साइड कर सकते हैं यहां पर जो नमबर 10 या नमबर 9 आ रही है वह आ रही है कि भाई यहां पर टैग नोटिफिकेसन आपका बहुत सब्सक्राइब होंगे उस नोटिफिकेसन को आप लोग फेवारिस के तौर पर से सब्सक्राइब कर सकते हो वहां पर से हटेगा नहीं और आप जिदनी बार बहुत ज़िए अच्छा और हैंडी फीचेस भी आप माल दिजीए आपने अप्लिकेसन का जो परमिसन है उसको पूरीतर से साइलेंड रखा हूआ है मतलब जो नोटिफिकेसन आएगा पूरीतर से साइलेंड होगा अपना आवास नहीं करेगा पर नोटिफिकेसन तो दिख इसको वो हाइड कर देगा ताकि आप लोग को बाद में जाके टाइम मिल सके और उसको आप लोग देख सके पर आपका जो नोटिफिकेसन है वो बाकी कोई देखना पाए जो कि मेरे ही सबसे प्राइब इसे में सबसे टॉप नॉच फीचर से आप नीचे बताएए कि आपक लैंस कंट्रोल सिस्टेम डाइक डाइग मोर्ट वॉइड मोर्ट सिस्टेम लाइक कि सीम स्विच शिस्टेम और काफी सारे चीजे रियनमी खुछ से महां पे देगा नेबाए डाइम में करता रहोंगा आप लोग को उसके लिए चैंसर मत करो अब बात करतें नेक्स फीचर जाएगा तो ऐसा कुछ मोसंगेस सिस्टेम हमें Android 11 और रियल मुए 2.0 में देखने को मिल जाएगा जो कि अपने एक्सप्रियंस को काप यह तक हिनांस कर देगा उसके बाद हम लोग बात करते हैं न्यू स्क्रीन सट पॉप अब स्क्रीन सट कैसे पॉप अप होता है Android 10 में आप लोगों ने देखा इस साइट से हमने स्क्रीन सट ले इस लेप और राई साइट में चोड़ा से साइट में स्क लिखता है वैसा चीज अभी आप लोगों को देखने को मिल जाएगा तो भाई लोग यह कुछ फिचर्स था रियल्मी वाई 2.0 का बेस्ट अंड्रोइड 11 का जो मुस्ट अप देखने को मिल जाएगा और कुछ फिचर्स भी लिखो के आई है जैसे एनांस डार्क मोर वाला जरो के टॉप 15 प्लास फिचर्स तो अभी बताओ इन सारे फिचर्स के अंतर सबस्द हैंडिया सबस्द है यूस्फुल मतलब एक नजर में आप लोग सकतो कि वा भाई यह बाकी सब आयना यह ज़रू आना चाहिए वह कौन सा फिचर्स आप नीचे मुझे कॉमेंट करके ब जब बाई